Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर आपने कोई भी वीडियो कहीं पर भी अपलोड करनी है तो उसको kine Master में कैसे एडिटिंग करेंगे। तो उसके लिए आप प्ले स्टोर में चले जाइए, यहाँ पर kine Master जो सॉफ्टवेयर है उसको डाउनलोड कर लीजिए। सो यहाँ पर देखिए फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है, आप इसको यहाँ से kine Master को सर्च करिए, जहाँ पर भी kine Master है, this one is KineMaster. फिलहाल इसको मैंने पहले से डाउनलोड किया है, आप इसको इंस्टॉल करके डाउनलोड करके इसको ओपन करेंगे। सो, यहाँ पर ये देखिए ओपन आ रहा है। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा आपका। तो आपने यहाँ पर देखिए ये प्लस का जो यहाँ पर सिंबल है इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ से आपको स्क्रीन का रेजोल्यूशन देना होगा। सो, मैं यहाँ सिक्सटीन बाई नाइन दूंगा। अगर आप मोबाइल के लिए बना रहे हैं तो ये कर सकते हैं, अगर आप इंस्टाग्राम वगैरह या फेसबुक के लिए बना रहे हैं तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। सो फिर यूज़ कर रहा हूँ, फर्स्ट वन पे क्लिक किया। तो फर्स्ट वन पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। थोड़ा इंटरफेस समझ लेते हैं है क्या ये। तो यहाँ से आप मीडिया चूज़ कर सकते हैं, यहाँ से लेयर्स, यहाँ से कोई आपने बैकग्राउंड देना है, यहाँ से अपनी वॉइस रिकॉर्ड कर सकते हैं और यहाँ से इसकी थोड़ी सेटिंग्स वगैरह वो देख सकते हैं और यहाँ से आप टाइमलाइन की सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पूरी टाइमलाइन अभी मैं आपको शो करूँगा। तो चलिए सबसे पहले हम मीडिया पर जाते हैं। यहाँ से मैं इसका बैकग्राउंड चूज़ करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड आ रहा है, बैकग्राउंड पर जाइए। यहाँ पर built in different types of background है, जो आपको चाहिए उसको चूज़ कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड आया, उसको स्क्रॉल करके बैक पर ले आइए। टॉप पर देखिए टिक है, तो टिक पर क्लिक कर दीजिए, इससे आपका बैकग्राउंड सेट हो जाएगा। नाउ अब देखिए मुझे लेयर ऐड करनी है। लेयर से पहले मुझे इंट्रो ऐड करनी है अपने चैनल की। तो अगेन मैं मीडिया में जाऊँगा, यहाँ से स्टोरेज में जाऊँगा, एमुलेटेड में जो भी मैंने अपना डाटा रखा है वो उस पर्टिकुलर फोल्डर में चला जाऊँगा। यहाँ से मैंने अपने चैनल की इंट्रो ऐड कर ली। यहाँ पर आप दोनों फिंगर्स को स्क्रॉल करके जूम कर सकते हैं। सो सेंटर यहाँ से मुझे इफेक्ट देना है, इसको मैंने सेलेक्ट किया। तो यहाँ से जो भी आपने इफेक्ट देना है तो ये देखिए इफेक्ट लग गया और ऊपर से टिक कर दीजिए। जो भी आप इफेक्ट अप्लाई करेंगे या कुछ भी करेंगे ऊपर से टिक करना है। अब मुझे वीडियो ऐड करनी है। वीडियो ऐड करने के लिए मैं यहाँ पर स्क्रीन पे आ रहा हूँ, इंट्रो के बाद this one पे। तो अब यहाँ पर वीडियो ऐड करनी है। अब आप जाएंगे लेयर में, because इसके ऊपर हमें नई लेयर ऐड करनी है। मीडिया पे जाएंगे, मीडिया में जाने के बाद आप स्टोरेज में जाएंगे, यहाँ से आप वीडियो चूज़ करेंगे जो भी आपने वीडियो रिकॉर्ड की है। सो मैं यहाँ रिकॉर्ड मास्टर में ये वीडियो चूज़ की है, तो आप इस वीडियो को सेट कर लीजिए। तो मैं थोड़ा सा इसको आगे कर देता हूँ सो that हमें पता लग जाए। यहाँ से एक बार प्ले भी करके देख सकते हैं, ऊपर से टिक कर दीजिए। तो इसको मैं यहाँ से सेट कर लेता हूँ जितना भी आपको पोर्शन चाहिए। अगर पूरा जूम करना चाहते हैं उसको देखिए यहाँ से सेट कर सकते हैं। सो ये वीडियो होगी, इसको मैं सेट कर लेता हूँ। अगर आप कोई बीच में इसको मैं पहले देखिए यहाँ बैकग्राउंड पूरी मुझे चाहिए, टॉप से बैकग्राउंड है, इसको आगे कर दीजिए, टाइमलाइन को थोड़ी छोटा कर लीजिए। नेक्स्ट इसको ड्रैग करते रहिए, पूरे लास्ट तक ले जाइए, because आपको पूरी वीडियो के ऊपर बैकग्राउंड चाहिए। यहाँ से इसको सेट कर लीजिए, पूरा बैकग्राउंड सेट करिए, ओके कर दीजिए। फिर स्टार्टिंग में आ जाइए। नाउ यहाँ पर मुझे लिखना है सब्सक्राइब शेयर, जो भी हमारा एक हमारी ग्रीन स्क्रीन होती है वो ऐड करनी है, उसके लिए टिक कर दीजिए। उसके लिए अगेन लेयर में जाइए, मीडिया में जाइए, यहाँ से आप स्क्रीन चूज़ करेंगे जहाँ पर आपने रखी है। सो यहाँ डाउनलोड्स में यहाँ मैंने रखी है, यहाँ से आप देख सकते हैं डिफरेंट फोल्डर्स हैं वीडियो डर में, यहाँ भी आपने रखी है और स्क्रीन स्क्रीन को ऐड कर दीजिए। सो मैंने ग्रीन स्क्रीन को ऐड किया। उसके बाद यहाँ पर देखिए डिफरेंट ऑप्शंस आ रहे हैं, ग्रीन स्क्रीन के ऊपर क्लिक करेंगे तो क्रोमा की आ रहा है, क्रोमा की के ऊपर क्लिक करेंगे, इनेबल कर देंगे। वीडियो को प्ले करिए। प्ले करने के बाद यहाँ पर आपका जब वीडियो चलेगा तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, इसको मैं क्लिक करके थोड़ा सेट कर लेता हूँ। सो इसको मैंने यहाँ पर सेट कर लिया। जहाँ जहाँ आपको चाहिए जी उसको कॉपी करिए नीचे वाले को, और यहाँ पर जाइए this side पर, this side यहाँ पर देखिए थ्री डॉट्स हैं, क्लिक करिए डुप्लीकेट। तो यहाँ से इसको आगे ड्रैग कर दीजिए जहाँ चाहते हैं। यहाँ से नीचे से आप क्लिक करके पूरी टाइमलाइन देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए ये पूरी टाइमलाइन है। टाइमलाइन क्या होती है, जहाँ पर आप सारी सेटिंग करेंगे। इसको मैंने क्लिक किया, फिर थ्री डॉट्स पे डुप्लीकेट किया और इसको मैंने आगे मूव कर दिया जहाँ आप रखना चाहते हैं। अगर आप कोई टेक्स्ट वगैरह लिखना चाहते हैं वो कैसे लिखेंगे देख लीजिए। लेयर में जाएंगे, टेक्स्ट में जाएंगे, यहाँ पर जो भी आप लिखना चाहते हैं, जैसे मैंने कहा लिखा यहाँ पर लाइक शेयर सब्सक्राइब, तो आप जो भी लिखना चाहते हैं लिख के ओके कर दीजिए। इसको यहाँ पर सेट कर दीजिए जहाँ पर भी आप सेट करना चाहते हैं। सो उसके बाद तो यहाँ पर आप सेट कर लीजिए और इसको जहाँ जहाँ तक चाहते हैं, इस जो येलो यहाँ पर आ रहा है लास्ट तक ड्रैग कर दीजिए। अगर नहीं चाहते लास्ट तक तो आप क्या चाहते हैं, आपकी पिक्चर ऐड करनी तो स्टार्टिंग में जाइए, अगेन लेयर में जाइए। लेयर में जाने के बाद मीडिया में जाएंगे। मीडिया में जाने के बाद यहाँ पर स्टोरेज आ रहा है, जो भी आपकी मतलब गैलरी आप उसको चूज़ करिए। चूज़ करने के बाद डाउनलोड में मैंने यहाँ स्क्राइब का जो ऑप्शन है, यहाँ एक फ़ोटो मैंने डाउनलोड की है पीएनजी में, तो यहाँ पर उसको मैं सेट कर देता हूँ। अगर कोई एनिमेशन देना चाहिए, एनिमेशन में जाकर आप उसको फेड कर सकते हैं, ऐसे बार बार फेड होगा। तो इसको मैं क्लिक करके लास्ट तक ले जाता हूँ। टाइमलाइन को थोड़ी छोटी कर लेता हूँ, दोनों ड्रैग करके फिंगर्स को, तो लास्ट तक आ गया। अब आप देखिए अपनी नीड के अकॉर्डिंग सारे इफेक्ट्स लगा सकते हैं, जो जो आप चाहें, कोई बैकग्राउंड में लिखना वो सारा कुछ ऐड करके। अब देखिए सारी वीडियो को आपने रेंडर करना है, रेंडरिंग रेंडरिंग मीन टू से कंबाइन करना है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर सारा कुछ करने के बाद आप ऊपर से टिक कर देंगे, टिक टॉप पर आ रहा है। उसके बाद आप यहाँ आएंगे शेयर वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर जब आप टिक करेंगे यहाँ से आपको डिफरेंट वीडियो के फॉर्मेट्स मिलेंगे। सो मैं यहाँ पर 720 ले रहा हूँ और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर रहा हूँ। जब मैंने एक्सपोर्ट पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ जो मेरी वीडियो है, जो कुछ भी मैंने अपनी वीडियो में चेंजेस वगैरह किए वो सारे यहाँ पर एक्सपोर्ट होना शुरू हो गए, जो कुछ भी मैंने किया। तो यहाँ जब तक वीडियो एक्सपोर्ट होती है वीडियो को पॉज कर देता हूँ, उसके बाद रिज्यूम करूँगा मैं।
तो यहाँ पर देखिए जब आपकी वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगी तो आपका टॉप पर कुछ ऐसा शो होगा। तो यहाँ से आप वीडियो को प्ले करेंगे तो आपको एक बार मैं प्ले करके वीडियो शो कर देता हूँ कैसे शो होती है। यहाँ से आप प्लेयर चूज़ कर लीजिए, जो भी आप प्लेयर यूज़ करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपकी वीडियो प्ले होगी। सबसे पहले मैंने इंट्रो ऐड की थी तो यहाँ पर इंट्रो आ गई। उसके बाद ये मैंने स्क्रीन ऐड की थी, नीचे लिखा था लाइक शेयर सब्सक्राइब, और यहाँ से मैंने ये ऐड किया था और यहाँ से बटन ऐड किया था। तो देखिए सारा कुछ यहाँ पर अटैच हो गया है। तो ऐसे आप kine master में कोई भी वीडियो एडिट कर सकते हैं, टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। ये तो मैंने एज ए स्टार्टिंग में बताया, फिर इसे एडवांस भी कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा टूल्स हैं। सो फ्रेंड्स ये प्रोसेस करके देखिए, if you face any problem comment box में कमेंट कीजिए और साथ के साथ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सो that in future जो भी ऐसा वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम नहीं मिलता रहे। So thank you friends for watching this video and for your precious time.